हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Worm Gear के बारे में। अलग अलग टाइप के Worm Gear आते हैं, तीन मेन टाइप के Worm गियर्स होते हैं। पहला हो गया Single Start, दूसरा हो गया Double Start और तीसरा हो गया Triple Start. तो जो Worm shaft या Worm Gear जो होता है, इन तीनों को हम कैसे identify करेंगे कि ये कौन से स्टार्ट का Worm Gear है, ये हम इस वीडियो में जानेंगे। साथ में अगर आपको कैलकुलेशन भी करना हो worm and wheel gearbox का, तो worm and wheel gearbox के कैलकुलेशन करने से सबसे पहले आपको यही पता होना चाहिए कि आपका जो उसमें Worm shaft यूज़ हो रहा है, Worm Gear यूज़ हो रहा है, वो कौन से स्टार्ट का है। तो इस वीडियो में हम डिटेल में समझेंगे कि आखिर इन तीनों में क्या डिफरेंसेस हैं, और अगर आपको gear worm and wheel gearbox का गियर रेशियो कैलकुलेट करना है, है ना, तो उसके ऊपर एक वीडियो मैंने अपलोड की है जस्ट इससे पहले, आप वो वीडियो जा कर के देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दूंगा, इस वीडियो के एंड में भी उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी डायरेक्ट उसको देख पाएंगे। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। 830 से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं worm and wheel type gearbox के कंस्ट्रक्शन के बारे में। तो worm and wheel type gearbox में जो इनपुट शाफ्ट होता है वो आपका Worm shaft होता है, जबकि जो आउटपुट शाफ्ट होता है वो आपका Wheel shaft होता है। यानी कि उसमें व्हील होती है जिसमें कि टीथ कटे हुए होते हैं व्हील में, है ना, और वो आउटपुट शाफ्ट होता है। जबकि आपका इनपुट शाफ्ट जो होता है वो Worm shaft होता है, उस शाफ्ट में ही टीथ कटी हुई होती हैं। तो अब बात करते हैं हम इसके आइडेंटिफिकेशन की कि हम गियर शाफ्ट को देख करके कैसे जानेंगे कि कौन से टाइप का Worm है, ये Single Start है कि Double Start है कि Triple Start है। तो देखिए तीनों का इमेज यहाँ पे दिया हुआ है। अगर Single Start होगा तो स्टार्टिंग में सिर्फ एक ही थ्रेड होगी, एक ही गियर होंगे, है ना। जैसे कि पहले वाले इमेज में देखिए यहाँ पर सिर्फ एक गियर है स्टार्टिंग में ही, है ना। यानी कि स्टार्टिंग के जहाँ जो उसका स्टार्टिंग स्ट्रक्चर है वहाँ पर सिर्फ एक ही गियर है। जबकि अगर हम बात करेंगे Double Start की, तो यहाँ पर Double Start में स्टार्टिंग में ही दो आपको गियर दिखेंगे। देखिए जैसे कि पहला ये हो गया, दूसरा ये हो गया यहाँ पर, है ना। तो यहाँ पर दो गियर से स्टार्ट हो रहा है तो ये Double Start है। यहाँ पर Single गियर से स्टार्ट हो रहा था गियर तो ये Single Start था। जबकि यहाँ पर अगर हम देखेंगे थर्ड वाले इमेज में, तो यहाँ पर देखेंगे तीन गियर से स्टार्ट हो रहा है, पहला, दूसरा और तीसरा। तो यहाँ पर तीन गियर से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए ये Triple start worm gear है। तो इस तरह से आप देख करके जान सकते हैं कि ये Single start worm gear है कि double start worm gear है कि triple start worm gear है।
इसके साथ एक और डिफरेंस होता है, मैं आपको ये बता रहा हूँ, जो Single Start होता है उसमें क्या होता है, अगर आपका शाफ्ट Worm shaft एक बार घूमेगा तो शाफ्ट जो है देखिए worm gear जो है वो कनेक्टेड रहता है व्हील गियर से, है ना। तो जब worm gear जो है एक रिवॉल्यूशन घूमेगा तो आपका जो व्हील शाफ्ट है उसका एक टीथ जो है वो आगे मूव करेगा, है ना। लेकिन अगर वहीं Double Start की बात करें, अगर Double Start व्हील के साथ कनेक्टेड है, व्हील गियर के साथ, तो अगर Double Start Worm एक रिवॉल्यूशन घूमेगा तो दो टीथ को आगे फॉरवर्ड मूव करेगा, है ना, जो कि इसके साथ मैश में है। और वैसे ही अगर हम बात करें Triple Start की, तो जब triple start worm shaft one revolution घूमेगा तो ये अपने व्हील जिसके साथ ये मैश में है, व्हील के तीन गियर को आगे मूव करेगा। यानी कि अगर हम सिंपल लैंग्वेज में कहें तो जो Single start worm gear है उसमें लीड जो है वो सबसे कम होती है, Double Start में जो लीड मिलती है वो उससे ज़्यादा मिलती है, जबकि अगर हम Triple Start की बात करें तो उसमें लीड सबसे ज़्यादा हमें मिलती है। और इसी तरह से Single start worm gear का जो गियर रेशियो रहेगा वो सबसे ज़्यादा रहेगा और Triple Start का जो गियर रेशियो रहेगा वो सबसे कम रहेगा, जबकि Double Start का गियर रेशियो इन दोनों के गियर रेशियो से के बीच में रहेगा, है ना। यानी कि सबसे ज़्यादा गियर रेशियो Single Start में मिलेगा, सबसे कम गियर रेशियो आपको मिलेगा Triple Start में। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी और आपको क्लियर हो गया होगा कि Single Start, Double Start और Triple start worm gear क्या होते हैं। अगर ये वीडियो आपको एक परसेंट भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।